नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel IAS PCS ACADEMY में। और PCSJ के लिए जो हमारी पॉलिटी की क्लास स्टार्ट हुई है तो वहाँ पे मैं आपको एमसीक्यूज़ जो है पॉलिटी के करवा रहा हूँ, जो भी प्रीवियस ईयर आए हुए हैं। तो मैं बस आपका यहाँ पर रिवीजन करवाऊँगा। यहाँ पे डिटेल में अगर मुझे कुछ लगेगा क्वेश्चन समझाने को तो मैं आपको थोड़ा सा आ, उसको एक्सप्लेन कर दूंगा, नहीं तो अदरवाइज़ मैं आपको सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस कराने के पर्पज़ से ये वीडियो बन रहा है। तो आप लोग अपनी तैयारी को जान सकते हैं कि कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं। तो चलिए, जो पहला क्वेश्चन हमारा है 51, देखिए 50 क्वेश्चन हम लोगों ने पिछले वीडियो में देख रहे हैं। आज हम 51 से स्टार्ट करेंगे कि सर्वोत्तम उत्तर दीजिए कि समानता के अधिकार की गारंटी दी गई है। तो आपके ऑप्शन दिए हुए हैं, तो इनमें से कौन सा आर्टिकल है जिसमें समानता का अधिकार दिया है? तो आपका जो ऑप्शन नंबर ए जो है, जिसमें 18 से लेकर 14 तक जो अनुच्छेद है, तो इसमें जो है समानता का अधिकार दिया हुआ है। चलिए क्वेश्चन नेक्स्ट पे आते हैं 52 पे। तो 52 क्वेश्चन नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में विधि के शासन का प्रावधान किसमें दिया है? तो आपका अनुच्छेद 14 जो है विधि के शासन से संबंधित है। 53 पे आते हैं हम लोग। तो जो 53 नंबर क्वेश्चन है वो कह रहा है कि उच्चतम न्यायालय विधि के शासन का संरक्षक है। तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो विधि यानी कि कानून के शासन का संरक्षक है और जो है उच्चतम न्यायालय द्वारा यह टिप्पणी की गई है। तो वो ऐसा कौन सा केस था जिसमें ये टिप्पणी की गई थी? तो वो जो विजय कुमार मोहंती बनाम जादू के बाद का जो केस था उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि वो जो है विधि के शासन का संरक्षक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है कि अनुच्छेद जो 14 है हमारा के वाक्यांश विधियों के समान संरक्षण को लिया गया। तो विधियों का जो समान संरक्षण का प्रावधान है हमारे संविधान में वो कहाँ से लिया गया? वो अमेरिका के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत का जो संविधान है विधि के समक्ष समता का अधिकार अनुच्छेद जो 14 है वो कहाँ से लिया गया है? तो अभी हम लोग, हाँ, तो ये जो लिया गया है ब्रिटेन के संविधान से, विधि के समक्ष समता का जो है वो ब्रिटेन से। और विधियों के समक्ष समान विधियों जो है समान जो ऐसा है कि समानों में समान वो किससे लिया गया? वो लिया गया जापान से। तो इसमें थोड़ा सा आ जाता है, दो पॉइंट आ जाते हैं, विधियों के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण जो आता है। तो विधियों का समान संरक्षण लिया है जापान से और विधि के समक्ष समता जो ली है वो ब्रिटेन से ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन 56 देखते हैं कि सबसे उपयुक्त का चयन करना है, जब आपके ऑप्शन है। तो भारत के संविधान का अनुच्छेद 14 सभी व्यक्तियों को प्रदान करता है। तो कानून के समक्ष आरक्षण या फिर कानून के समक्ष समानता और कानून का समान संरक्षण या फिर धार्मिक स्वतंत्रता। तो इसमें से कौन सा बेस्ट आंसर होगा? तो आपके जो कानून के समक्ष समानता और कानून का समान संरक्षण, तो ये जो है आपका अनुच्छेद 14 का वर्णन करता है। तो कानून के समक्ष समानता जो है ये जो है इंग्लैंड से लिया गया और कानून समान संरक्षण कहाँ से? जापान से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 57 नंबर की लोक नियोजन के अवसर में समानता का अधिकार जो है निम्नलिखित में से किसमें उपबंध है? तो तो किसमें किसमें आरंभिक नियुक्ति में सेवा मुक्ति और प्रोन्नति उपयुक्त सभी में जो है समानता का अधिकार अनुच्छेद जो है अनुच्छेद 16 के अंतर्गत दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत के संविधान का जो अनुच्छेद 16 है किससे संबंधित है? तो आपके ऑप्शन है, तो इसमें से आपको बताना था किससे संबंधित। तो ये जो है लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता, जो आरक्षण वाला जो आपका आर्टिकल है वो 16 ही है, जिसमें आर्टिकल की आपकी बात लिखी है कि किस तरीके से वो जो आरक्षण की जो बात है, तो आरक्षण का जो भी वर्णन है तो वो आर्टिकल 16 के अंतर्गत आता है। समता और स्वेच्छाचारिता एक दूसरे के कट्टर शत्रु हैं, निम्न में से किस मामलों में ये कहा गया था? तो ये स्टेटमेंट कौन से केस में आई थी? तो ये आपके जो उपरोक्त में से किसी भी, इनमें से किसी में भी जो है ये बात नहीं आई थी। तो आई किसमें थी? तो ये जो आई थी ईपी रोयप्पा बनाम तमिलनाडु राज्य जो उन्नीस सौ चौहत्तर बाद हुआ था, उसमें ये स्टेटमेंट आई थी, ना कि जो आपके ऑप्शन दिए हुए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। क्वेश्चन नंबर साठ कह रहा है कि ऐसी विधि जिसके अनुसार जिस व्यक्ति के दो से अधिक संतान होंगी, दो से अधिक संतान होंगी, वह पंच या सरपंच का पद धारण करने से निरर्थित होगा, एक मान्य विधि है एवं संविधान के अनुच्छेद चौदह का अतिक्रमण नहीं करती। उच्चतम न्यायालय ने निम्नांकित में से किस नवीन बाद में ऐसा निर्णय दिया था? तो वो किसमें दिया था? वो आपके जावेद बनाम हरियाणा जो राज्य था, तो इसमें ये जो है निर्णय दिया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्सटी वन पे आते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन कह रहा है कि जो इंदिरा नेहरू गांधी बनाम जो है राजनारायण के प्रकरण में सर्वोच्च न्यायालय ने निम्नलिखित में से किसको संविधान क्षेत्र के अंतर्गत सम्मिलित कर संविधान की आधारभूत संरचना यानी कि बेसिक स्ट्रक्चर की परिधि को विस्तृत कर लिया था। तो इस बात में किसको जो है परिधि के अंदर कर लिया था? तो प्रजातंत्र जो कि स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव में विवक्षित है, तो इसको जो है सम्मिलित कर लिया था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू कह रहा है कि निम्नलिखित किस मामले में स्वतंत्र निष्पक्ष चुनाव जो है भारतीय संविधान की मूल संरचना के रूप में पहचाना जाता है? तो किसमें ये बात हुई थी? ये इंदिरा गांधी बनाम राजनारायण मामले में ये बात आई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री। तो सिक्सटी थ्री नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस बात में उच्चतम न्यायालय ने एक अभिनिर्धारित किया कि संप्रभुता उन्मुक्ति का सिद्धांत मूल अधिकारों के अतिक्रमण के लिए प्रतिकर अभिनिर्णीत किए जाने की कार्रवाई में लागू नहीं होगा। तो ये कौन से बाद में कही थी? तो ये जो नीलवती बहेरा बनाम उड़ीसा का राज्य, उड़ीसा राज्य जो केस था, तो उसके अंतर्गत ये बात आई थी।
नेक्स्ट 64 नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि विधियों के समान संरक्षण से अभिप्राय क्या है। तो विधियों का जो समान संरक्षण हमारा लिखा हुआ है आर्टिकल 14 में, तो इसका अर्थ क्या होता है? इसमें क्या होता है कि विधान में परिभाषित एक ही वर्ग के अंतर्गत आने वाले सभी व्यक्तियों पर विधियाँ, विधियों का सर्वव्यापी प्रयोग होगा। तो समान व्यक्तियों के लिए जो है समान कानून होंगे। जैसे कि मान लीजिए कोई आप कोई अधिकारी है, मान लीजिए कोई डीएम है या तो जो दूसरे डीएम के लिए कानून होंगे वही दूसरे डीएम के लिए, कोई मान लो कांस्टेबल है या किसी भी पोस्ट पे है तो समान पोस्टें हैं तो उनके लिए कानून भी समान बने होंगे। तो ये बात विधियों के समान संरक्षण में कही जाती है। चलिए 65 क्वेश्चन नंबर पे हम लोग आ जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 65 कह रहा है कि कथन और कारण वाला आपका क्वेश्चन है। तो इसमें बोल रहा है कि कथन दिया है कि विधि के समक्ष समता के सिद्धांत से अभिप्रे अभिप्रेत है समान परिस्थितियों में समान बर्ताव होना। बिल्कुल सही बात है। और जो है प्रक, इसका कारण क्या है कि प्रकृति प्राप्ति और परिस्थितियों से जो है सभी व्यक्ति समान नहीं होते हैं। तो ये भी आपका सही स्टेटमेंट है। तो आपका इसमें कौन सा ठीक हो जाए, आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाए, का और खा दोनों ही सही है तथा सही स्पष्टीकरण भी दे रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 66 कह रहा है कि अनुच्छेद 14 के अंतर्गत प्रत्याभूत समता का अधिकार निम्नलिखित में से किसके विरुद्ध प्राप्त है? तो ये हमको जो प्राप्त है अधिकार तो किसके विरुद्ध प्राप्त है? तो आपका कार्यपालिका, अधिष्ठायी विधि, प्रक्रियात्मक, तो ये सभी के विरुद्ध प्राप्त है। हमारा अनुच्छेद 14 किसमें आता है? मौलिक अधिकार में, तो वो सभी पर जो है लागू होता है। आप अगर इसका उल्लंघन होता है तो आप कोर्ट में जा सकते हैं। कोई भी संस्था अगर आपका आर्टिकल 14 का उल्लंघन करती है तो आप जा तक आप कोर्ट में जा सकते हैं। विविध विधिक सहायता प्राप्त करने का अधिकार है तो किसको किसको है? तो ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है। इसमें से आपको सभी को, इन सबको है, चाहे वो कोई भी कैटेगरी हो, स्त्री पुरुष, S C S T O B C, कोई भी हो, सभी को प्राप्त होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक कंपनी निम्नलिखित अनुच्छेदों के द्वारा प्रदत्त मूल अधिकारों का दावा कर सकती है। तो किसके तहत मूल अधिकारों का दावा होगा? अनुच्छेद 14 के अंतर्गत। नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 69 पे। तो 69 नंबर जो कह रहा है कि गलत उत्तर को इंगित कीजिए, इसमें गलत ऑप्शन आपको छांटना है। संविधान के जो अनुच्छेद 14 का लाभ, संविधान का जो अनुच्छेद है इसके 14 का लाभ किसको प्राप्त होगा? तो इसमें से आपके गलत ऑप्शन आपको चूज करना है। तो जो एक प्राइवेट कंपनी के विरुद्ध प्राप्त नहीं होता, एक प्राइवेट कंपनी के विरुद्ध जो है आप अनुच्छेद 14 के उल्लंघन को लेकर आप नहीं जा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
अनुच्छेद जो सत, वो क्वेश्चन नंबर सत्तर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद चालीस भारत के संविधान के संबंध में सत्य एवं सही है? तो कौन सा सत्य एवं सही है? तो इसमें जो आपका सी वाला है कि यह वर्ग विधान को मना करता है या तथा युक्ति युक्त वर्गीकरण को अनुमति देता है, दोनों ये जो है आपके अनुच्छेद चौदह के अंतर्गत सम्मिलित किए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन पे आते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? तो इनमें से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं? देखिए, हड़ताल पर जाने का अधिकार जो है मौलिक अधिकार नहीं है। बाकी शोषण, आपका कोई शोषण करता है, सम, समता का अधिकार, संगम यानी कि कोई पार्टी या फिर जो है एनजीओ वगैरह बनाने का अधिकार आपका मौलिक अधिकार है। हड़ताल करना जो है आपका मौलिक अधिकार नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन 72 पे आते हैं कि उच्चतम न्यायालय के निम्नलिखित में से किस निर्णय के पश्चात संविधान संशोधन द्वारा सामाजिक तथा शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए विशेष प्रावधान जोड़े गए थे? तो किसके जो है आपका मद्रास राज्य बनाम जो चंपाकम दोराईजन दोराई राजन जो केस था, इसके बाद में जो है ये प्रावधान जोड़े गए थे। क्वेश्चन नंबर 73 पे आते हैं हम लोग। तो क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है कि अनुच्छेद 15 का जो क्लॉज है वन निषेध करता है कि राज्य किसी नागरिक के साथ केवल निम्न आधार पर भेदभाव नहीं करेगा। तो राज्य निम्न आधारों पर भेदभाव नहीं करेगा। कौन कौन से वो हैं? आपका धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान, इनमें से कोई भी जो है इसके अंतर्गत भेदभाव नहीं कर सकता है राज्य। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सेवेंटी फोर क्वेश्चन कह रहा है कि fundamental rights conferred by article का जो 51 का क्लॉज वन है of the constitution to available, तो ये किसके लिए जो है अवेलेबल है? तो ये एनी सिटीजन, कोई भी नागरिक हो उसको ये अधिकार दिया जाता है एनी सिटीजन के लिए। तो हमारा जो भारत का कोई भी नागरिक होगा वो, देखिए यहाँ पे अब जैसे कि एनी पर्सन, तो कोई किसी भी व्यक्ति को ना एनी सिटीजन का मतलब यहाँ पे हो जाता है जो भारत का नागरिक है उसको ये अधिकार मिला हुआ है। 75 को कह रहा है कि संविधान के कमजोर वर्गों के संरक्षण के लिए किस संरक्षण के प्रावधान जो है किस अनुच्छेद में दिए गए हैं? तो किसमें ये दिए गए हैं? तो आपका जो आर्टिकल 15 है तो इसमें जो है कमजोर वर्गों के संरक्षण के प्रावधान दिए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। तो 76 नंबर कह रहा है कि सरकार द्वारा संचालित चिकित्सा मेडिकल महाविद्यालयों में जो है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 15 के अंतर्गत आरक्षण विधि मान्य होगा। तो किसमें मान्य होगा? तो किसके आधार पर मान्य होगा ये बताया गया था। तो इस आरक्षण किसके आधार पर तय होता है? जाति के आधार पर। तो आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 77। तो 77 कह रहा है कि A is a member of schedule caste. तो एक व्यक्ति है जो कि किसका है? शेड्यूल कास्ट यानी S T S C category का है। In his village the Aam Sabha passed a resolution. तो वो एक गांव में रहता है और उसकी जो पंचायत बोल सकते हैं, तो उसने एक रिजोल्यूशन पास किया है कि आ जो है माने कि वो व्यक्ति, वो person being the member of schedule caste, कि वो व्यक्ति एस सी कैटेगरी का है, shall not be allowed to use bathing ghat constructed by the gram panchayat. तो तो जो ग्राम पंचायत के द्वारा जो बाथिंग घाट बनाया गया, जो घाट बनाए गए हैं, तो उसमें वो जो है स्नान नहीं कर सकता है क्योंकि वो एक एससी कैटेगरी का है। तो the resolution is bad in law by virtue, तो ये जो है आ, मतलब कि बैड है या फिर किस चीज़ का उल्लंघन, आप यहाँ पे समझ लीजिए कि कौन सा आर्टिकल है जिसका ये उल्लंघन करता है। तो आपका जो आर्टिकल पंद्रह है ये इसका उल्लंघन करता है कि आप किसी व्यक्ति को उसकी जाति या फिर कैटेगरी के आधार पर उसको वंचित नहीं कर सकते। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी पे, सेवेंटी एट पे आता है कि शिक्षण संस्थाओं में अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के पक्ष में स्थानों का आरक्षण शासित होता है। तो किसमें शासित होता है? ये आपका अनुच्छेद पंद्रह का सब क्लॉज जो चौथा है उसमें जो है आरक्षण दिया हुआ है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि उच्चतम न्यायालय के निम्नलिखित में से कौन से निर्णय के पश्चात जो है संविधान का संशोधन करके सामाजिक एवं शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों के लिए विशेष उपबंध किया गया है। तो वो कौन सा केस था? तो वो आपका जो है मद्रास बनाम चंपा चंपाकम दोराई राजन जो केस था, अभी हम लोग ऊपर भी इसकी चर्चा कर चुके हैं, तो रिपीटेड क्वेश्चन है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं अस्सी नंबर पे। अस्सी नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि आगे बढ़ने का नियम जो है अधिकारातीत है, किस बाद में जो है घोषित किया गया था? तो ये किसमें घोषित किया गया? आप, ये आपका जो है देवदासन बनाम भारत संघ में जो है ये घोषित किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग एट्टी वन पे। क्वेश्चन नंबर एट्टी वन कह रहा है कि किस बाद में जो है उच्चतम न्यायालय ने अभी निर्धारित किया कि आरक्षण की अधिकतम सीमा 50 परसेंट से अधिकतम नहीं होगी। तो 50 परसेंट से अधिक आरक्षण नहीं दिया जा सकता। ये किस बाद में जो है डिसाइड हुआ था? ये इंदिरा साहनी बनाम जो भारत संघ का मामला था उसके अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट ने ये जो है निर्णय दिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि अग्रनयन अग्रनयन का नियम निम्न बाद में अधिकारातीत घोषित किया गया। तो किसमें ये घोषित किया गया था? तो ये आपका जो है देवदासन बनाम भारत संघ जो केस था उसके अंतर्गत अधिकारातीत घोषित किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 83 पे आते हैं हम लोग। तो इसमें क्या है कि उच्चतम न्यायालय द्वारा पारित निम्नलिखित निर्णयों का चक्रानुक्रम सर्वप्रथम बात से प्रारंभ कर अद्यतन बात तक। तो यहाँ पे वही है कि आपको मिलाने हैं कि कौन सा केस जो है पहले आया था उसके बाद में कौन सा, तो यही बात इसमें क्वेश्चन में पूछी गई थी। तो इसमें जो आपका एम आर बालाजी बनाम मैसूर राज्य है, तो ये कब आया था? तो ये आपका आया था उन्नीस सौ बासठ में। और आपका अखिल भारतीय जो पहला वाला अखिल भारतीय शोषित कर्मचारी संघ बनाम भारत संघ, ये आपका आया था 1980 में।
और आपका जो सेकंड वाला इंदिरा साहनी वाला ये कब आया था? उन्नीस सौ बानवे में। और लास्ट वाला ये कब आया था? ये आपका आया था 2001 में। तो यही है कोर्ट में आपको लगाने तो सबसे पहले कौन सा आया था? ये वाला उन्नीस सौ बासठ वाला। तो पहले हमारा क्या ऑप्शन आ जाएगा तीन किसमें, तो ए हमारा राइट हो जाएगा। तो इसमें जो पहला जो है पहले जो है तीस तीसरा वाला नंबर पर आएगा, फिर जो है उसके बाद में होता है उन्नीस सौ अस्सी वाला, फिर उन्नीस सौ बानवे, लास्ट में दो हज़ार एक वाला। तो इस तरीके से आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं एट्टी फोर नंबर पे। क्वेश्चन नंबर 84 कह रहा है कि कई वादों में कहा गया है कि जैसे देवदासन बनाम भारत संघ में कि अनुच्छेद जो 16 के निम्नलिखित अनुच्छेदों के संदर्भ में देखा जा देखा और पढ़ा जाना है। वही बात है कि अनुच्छेद जो 16 है वो किन अनुच्छेदों को जो है मिला के पढ़ना चाहिए या उनके साथ में देखा जाना चाहिए। तो जो आपके अनुच्छेद छियालीस और तीन सौ पैंतीस जो है इस इसको मिलाकर या इसको ऐड करके इसको पढ़ा जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि 85 क्वेश्चन नंबर कह रहा है कि निम्न में से किस बाद में केंद्रीय शिक्षा संस्थाएँ प्रवेश में आरक्षण, जो प्रवेश में आरक्षण होता है शिक्षण संस्थाओं में अधिनियम 2006 की संवैधानिकता को चुनौती दी गई, तो किसमें दी गई थी? तो ये आपकी दी गई थी अशोक कुमार ठाकुर बनाम भारत संघ मामले में। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 86 देखते हैं क्या कह रहा है कि अनुच्छेद 15 का खंड जो सब क्लॉज 5 है किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था? तो किसके तहत जोड़ा गया? सम, जो तिरानवेवां जो संविधान संशोधन अधिनियम होता है उसके अंतर्गत जो है पंद्रह का फाइव सब क्लॉज जोड़ा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। एटी सेवन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित बातों में से किस बात में उच्चतम न्यायालय ने केंद्रीय शैक्षणिक संस्थाओं प्रवेश आरक्षण 2006 अन्य पिछड़े वर्गों के लिए प्रवेश में 27 परसेंट आरक्षण उपबंध करने को विधि मान्यता घोषित कर दी। 27 परसेंट आरक्षण कब घोषित कर दिया गया था, मतलब कि इसकी मंजूरी कब मिली थी, तो कौन से केस में मिली थी? ये आपका अशोक कुमार ठाकुर बनाम भारत संघ जो केस था इसके अंतर्गत इसको जो है वैध घोषित कर दिया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग 88 पे। 88 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस बाद में भारत के उच्चतम न्यायालय के द्वारा जो है विपरीत लिंगी व्यक्तियों को तृतीय लिंगी तृतीय लिंग के व्यक्तियों के रूप में मान्यता दी गई, तो वो कौन सा केस था जब विपरीत लिंगियों को, जिनको ट्रांसजेंडर बोला जाता है, उनको तृतीय लिंगी की मान्यता प्रदान की गई थी? तो वो केस आपका था राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण बनाम भारत संघ के जो केस था इसके अंतर्गत इनको मान्यता मिली थी तृतीय लिंगी की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 89 89 पे हम लोग आते हैं कि उच्चतम न्यायालय ने किस बात में कहा था, किस बात में कहा है कि सामाजिक नैतिकता भी समय समय पर बदलती है, तो किसमें कहा था? तो ये जो है national legal services authority of India बनाम भारत संघ में ये बात कही गई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर नब्बे पे आते हैं। तो क्या कह रहा है कि किस बात में सर्वोच्च न्यायालय ने सरकार से कन्या भ्रूण हत्या के विरुद्ध विधि को पूर्ण निश्चय के साथ क्रियान्वित करने का निर्देश दिया है, तो किसमें दिया है? तो ये आपका जो शिहाद बनाम भारत संघ जो केस था उसके अंतर्गत निर्देश दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 91 पे आते हैं।
क्वेश्चन नंबर 91 कह रहा है कि संविधान पिछड़ेपन की अवधारणा का प्रावधान करता है, तो पिछड़ापन किस आधार पर होना चाहिए? तो ये होना चाहिए सामाजिक एवं शैक्षणिक पिछड़ेपन के आधार पर जो है पिछड़ापन जो है कोड जो है प्रावधान करता है इसका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं 92 पे। 92 नंबर कह रहा है कि भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 15 निम्न में से किसी एक के लिए उपबंध करने की अनुमति राज्य को नहीं देता है, तो वो क्या चीज़ है जिसको करने की अनुमति नहीं देता है? तो जो धर्म विशेष वर्ग है इसको जो है अनुच्छेद 15 के अंतर्गत शामिल करने की अनुमति नहीं देता है, धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं दिया जा सकता। 93 पे आता है कि शिक्षण संस्थाओं में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों वही एससी और एसटी के पक्ष में स्थानान स्थानों पर आरक्षण शासित होता है। तो कौन से आर्टिकल से शासित होता है? तो ये जो आपका आर्टिकल 15 का चार सब क्लॉज है, इसके अंतर्गत ये आर्टिकल जो है आरक्षण दिया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 94 कह रहा है कि उन्नी कृष्णम बनाम आंध्र प्रदेश राज्य का वह वाद निम्न में से कौन से अधिकार से संबंधित है? तो ये किससे संबंधित है, इस पर कौन सा मैटर चल रहा? तो इसमें आपका जो है शिक्षा का अधिकार इससे संबंधित था, इस बात से रिलेटेड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन सब प्रीवियस ईयर आए हुए हैं विभिन्न राज्यों के जो है जुडिशरी के पेपरों में, तो इस तरीके से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। यहाँ पे आपका रिवीजन हो जाएगा, पढ़ तो आप लोगों ने रखा ही होगा और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको बस यहाँ पर रिवीजन करा दे रहा हूँ। 95 क्वेश्चन नंबर कह रहा है कि भारत के संविधान के अनुच्छेद 16 का जो सब क्लॉज है चार के अंतर्गत आरक्षण किया जा सकता है। तो आरक्षण किया जा सकता है किसके तहत? जो है कार्यपालिका के आदेश के द्वारा, यानी कि संसद। कार्यपालिका में क्या आता है? संसद के द्वारा आरक्षण दिया जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 96 नंबर देखते हैं। तो जो 96 नंबर कह रहा है कि इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ के मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने निर्धारित किया है कि प्रोन्नति में आरक्षण नहीं हो सकता। तो ये बात जो है उसने कही थी इसमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 97 भी आते हैं हम लोग। तो 97 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारत के उच्चतम न्यायालय के अनुसार विभिन्न राज्यों का जाट समुदाय, तो जाट समुदाय क्या होगा? तो जाट समुदाय आपका क्या होगा? अनुच्छेद 16 का जो सब क्लॉज है चार के अधीन पिछड़ा वर्ग नहीं है जाट समुदाय। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। 98 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संविधान के अधीन केवल भारत के नागरिक को ही यह अधिकार प्राप्त होगा। केवल और केवल भारत के नागरिक जिसके पास भारत की नागरिकता है, अदरवाइज नहीं ये अधिकार मिलेगा। तो कौन सा? धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान या इनमें से किसी के आधार पर विभेद के प्रतिषेध का अधिकार ये सिर्फ और सिर्फ भारत के नागरिकों को ही प्राप्त है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
भारत के संविधान के अनुच्छेद सोलह का सोलह चार का जो सोलह का जो सब क्लॉज है फोर का, का अंता स्थापित किया गया, तो किसके कौन से संविधान संशोधन के द्वारा ये स्थापित किया गया? जो सतहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा इसको जो है स्थापित किया गया था। तो आज के हमारे क्वेश्चन पूरे होते हैं, तो चलिए कल फिर मैं कल हम जो है फिर से एक नए वीडियो में नए क्वेश्चनों के साथ में आपके साथ में उपस्थित होऊंगा मैं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।